Hello students and welcome back. हम लोग पढ़ रहे हैं अपना चैप्टर टू इंडियन इकोनॉमी 1950 टू 1990। ये हमारा इंडियन इकोनॉमी का चैप्टर टू है। हमने लास्ट वीडियो में भी अभी कवर करा फाइव ईयर प्लान के ऑब्जेक्टिव्स वगैरह। अब आज हम लेंगे agriculture. इसमें हम agriculture के इम्पोर्टेंस पढ़ेंगे और उसकी प्रॉब्लम्स पढ़ेंगे, ठीक। सबसे पहले अब लास्ट चैप्टर में भी हम लोग agriculture की काफ़ी इंपॉर्टेंस पढ़ चुके हैं। उसमें हम लोग हम लोग कैसी चीज़ें यूज़ करते थे या कितना हमें दिक्कतें फेस करते थे, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी और लेकिन वो हमारी लिविंग के लिए कितना इम्पोर्टेंट था ये भी चीज़ हमने देखा। तो अब हम इसको इस तरह से कवर करेंगे कि सबसे पहले इम्पोर्टेंस की देखेंगे, फिर इसकी प्रॉब्लम्स देखेंगे कि agriculture सेक्टर में प्रॉब्लम्स भी क्या-क्या आती हैं, ठीक। तो जैसे कि आपको पता है कि हमारी 72% वर्किंग पॉपुलेशन क्या है, हमारी agriculture पे ही डिपेंड करती है, है ना। ये चीज़ हमने लास्ट चैप्टर में भी देखी हमने, क्योंकि टाइम अब जैसे अभी फ़िलहाल जो है टाइम जैसे जैसे चेंज हो रहा है तो अब तो फिर भी थोड़ा बहुत सर्विस सेक्टर या इंडस्ट्री सेक्टर में लोग बाग आने लगे हैं, लेकिन फिर भी अब आज की डेट में भी 47% हम लोग मतलब agriculture पे ही डिपेंड है हमारे कंट्री के अंदर। तो उस टाइम तो 72% वर्किंग पॉपुलेशन थी जो कि agriculture पे ही डिपेंड करती थी और बहुत ही कम ऐसे लोग थे जो कोई दूसरा बिजनेस या कहीं जॉब कर रहे हो डिफरेंट सेक्टर में, ठीक। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंस थी वो देखते हैं। जैसे सबसे पहला है कॉन्ट्रीब्यूशन इन जीडीपी। तो ये हमारा सबसे ज़्यादा मतलब जीडीपी में 15% के करीब जीडीपी इन्वॉल्व करती है हमारी agriculture सेक्टर से। मतलब आज भी काफ़ी बड़ा रेशो है जिसकी वजह से agriculture इनकम से हमारी जीडीपी की ग्रोथ हम लोग देखते हैं, ठीक। क्योंकि हमारा जो बेसिक काम है हमारे जो इंडिया का, इंडिया के लोगों का, वो क्या है, वो agriculture ही है। मतलब कैसे ना आ, कैसे हम लोग agriculture पे ही डिपेंड ज़्यादा करते हैं, ठीक। मतलब हमारे अगर इंडस्ट्री में भी कुछ चीज़ें ले रहे होंगे तो वो भी हमारी आ, मतलब agriculture के थ्रू ही होंगी। मतलब हर कोई कहीं ना कहीं कनेक्ट होगा वो agriculture से, ठीक। नेक्स्ट है हमारा सप्लाई ऑफ फूड ग्रेन्स। आपको पता है कि हम लोग फूड ग्रेन्स के लिए मतलब खाने के लिए agriculture करते थे पहले। कैश क्रॉप्स में तो हम बहुत बाद में आए थे। कैश क्रॉप्स क्या होते हैं, जिनको बेचकर हम पैसा कमाएँ, है ना। तो उस वो तो हम बाद में हम आए, लेकिन पहले हम लोग क्या करते थे, सिर्फ अपने लिविंग के लिए, खाने के लिए खुद के आ, हम लोग ग्रेन्स उगाते थे। हालाँकि अभी भी ऐसे ही है, जैसे वीट, राइस, शुगर केन, ये सारी चीज़ें क्या है, ये तो ऐसे फूड ग्रेन्स ही है ना जो मेन हम लोग करते हैं। किस चीज़ के लिए कमाते हैं, मतलब उगाते हैं इंडस्ट्रीज़ के लिए या अपनी agriculture के लिए ही, अपनी खाने पीने के लिए। तो फूड ग्रेन्स हमारी ज़्यादा हैं। बाकी तो और भी चीज़ें हैं जैसे कि जूट हो गया, कॉटन हो गया, नील हो गया, वो हम एज अ रॉ मटेरियल वो अभी हम आगे के पॉइंट्स में पढ़ेंगे।
बस ये फूड ग्रेन्स। अब जैसे अगर एक छोटी सी बात मैं आपको यहाँ पे कहूँ कि on an average 144 days लगते हैं वीट या कोई भी चीज़ उगाने के लिए, है ना? तो कितनी मेहनत लगती है, आप लोग, आपने खुद भी देखा ही है, आप लोग अनजान नहीं हो इस चीज़ से। तो कितना ज़्यादा एक किसान जो है वो मेहनत करता है फूड ग्रेन्स उगाने के लिए और आपके पास वो खाना आने के लिए। और हम लोग उसे वेस्ट करने में कितनी देर लगाते हैं, मुझे लगता है फोर्टी सेकेंड्स भी नहीं लगते होंगे हमें। हम खाना लेते हैं और हमें अच्छा लगता है, हम फेंक देते हैं उसे डस्टबिन में। तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि उस चीज़ के पीछे काफ़ी मेहनत होती है लोगों की। ठीक, चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं, सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो 40 परसेंट, जैसे कि अभी हम मैंने बताया कि 72 परसेंट तो जब थी, अभी भी 2013 का आंकड़ा यहाँ पे हम देख रहे हैं तो 47 परसेंट है। तो लोग बाग हमारे ज़्यादा सोर्स जो है वो agriculture पे ही डिपेंड करती है, मतलब सर्विस इंडस्ट्री में कम है फिर भी, या दूसरी तरह की इंडस्ट्री में कम है, ज़्यादा लोग किस में हैं वो agriculture पे ही डिपेंड करते हैं। जैसे at the time of independence 72 percent, यानी कि एक कमरे में अगर मैं 100 लोग बैठाऊँ तो उसमें से 72 जो है वो agriculture से ही जुड़े होंगे कैसे ना तैसे। ठीक, तो बहुत ज़्यादा बड़ा तबका जो है हमारा agriculture में था, उसे एम्प्लॉयमेंट वहीं से मिल रहा था, है ना। और 2013 का आंकड़ा देखे देखो तो अभी भी 47 परसेंट, यानी कि आधी जनता तो अभी भी एम्प्लॉय यही agriculture ही का ही काम करती है ना। ठीक, तो अब है हमारा fourth, supply of raw materials. Supply of raw material मतलब कि बाकी सेक्टर्स को चलाने के लिए भी agriculture पे ही डिपेंड है हम लोग। जैसे मान लीजिए कोई फैक्ट्रीज लग रही हैं जहाँ चादरें या कुछ बन रही हैं, तो वहाँ पे भी जूट, कॉटन, ये सारी चीज़ें कहाँ से आ रहा है? agriculture से ही तो ना, agriculture में ही तो जाके वो उग रही हैं और फिर आपको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो कैसे ना कैसे ये भी हमारा रॉ मटेरियल प्रोवाइड करवाता है agriculture ही। ठीक, फिफ्थ क्या है हमारा, मार्केट फॉर इंडस्ट्रियल सेक्टर। अब इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए भाई सोर्स क्या है हमारा, यही तो है कि हम कैसे इसको मतलब उगा रहे हैं या अर्न कर रहे हैं, तो agriculture ही हमें प्रोवाइड करवाता है लॉट ऑफ रॉ मटेरियल मतलब इसके लिए। या फिर जैसे मार्केट इंडस्ट्रियल सेक्टर कैसे है, अगर ट्रैक्टर्स बन रहे हैं, ये सब कुछ बन रहा है, तो वो भी चीज़ें किस में यूज़ होंगी, agriculture में यूज़ होंगी ना, तो ये भी कहीं ना कहीं उस चीज़ से कनेक्टेड है। ठीक, तो ये क्या है हमारा agriculture की ये हमारी इंपॉर्टेंस हो गई। ठीक, अब हम देखते हैं हमारी प्रॉब्लम कि प्रॉब्लम्स क्या है Indian agriculture को लेकर। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम है वो है lack of irrigation facility. Irrigation मतलब पानी, आपको मालूम है, देखो आप लोग ने सोशल साइंस में ये सारी चीज़ें बहुत पढ़ी हैं, है ना, ये आप लोग के लिए नई नहीं है कि इरिगेशन पहले हमारे ज़माने में पानी का उतना सुविधा ही नहीं होती थी, बहुत ट्यूबवेल्स या सब कुछ चीज़ें नहीं होती थी, जिसकी वजह से क्या होता था कि पानी नहीं मिल पाता था, मतलब सिर्फ बादल बारिश पे डिपेंड करते थे। कितनी सारी मूवीज़ में गाने भी होते हैं ना कि वो लोग प्रे कर रहे हैं या सॉन्ग कर रहे हैं कि भाई बारिश हो जाए, जब जाके बारिश होगी तो ही उनकी जो क्रॉप्स हैं उनको वाटर मिलेगा। लेकिन हाँ, अंग्रेज़ों ने भी कुछ एक ट्यूबवेल्स लगवाए थे, बट उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं प्रोवाइड करवाई थी, जैसे कि अब तो बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ हो गई हैं इरिगेशन की, लेकिन पहले के टाइम पे बहुत प्रॉब्लम्स थी पानी की वजह से हमारा जो agriculture सेक्टर है बहुत लैक कर रहा था वो। ठीक, अगला है स्मॉल एंड स्कैटर्ड होल्डिंग। ये क्या है?
ये आप ध्यान से सुनो। जैसे आपको पता है कि हर किसी के पास लैंड होता था तो छोटे छोटे लैंड्स होते थे। अब अगर एक बड़ा लैंड हो, सपोज करो ये पूरा एरिया एक लैंड हो, तो हम कह सकते हैं कि भाई इतने टन माल इससे हम कमा सकते हैं, बना सकते हैं। बट अगर छोटे छोटे लैंड्स डिस्ट्रीब्यूट हो गए कि एक किसी का है, एक किसी का है, तो उससे क्या होगा, आपका अगर आप छोटे छोटे लैंड्स बनाते हो तो आप लोगों का एरिया वेस्ट होगा, है ना। एरिया वेस्ट होगा तो उसमें क्या है, आप लोगों को प्रॉपर काम नहीं मिलेगा, मतलब उतना अच्छा आप जैसे सपोज करो ये आपका एक फार्म हो गया है ना, और उसके अंदर एक छोटा सा खेत आपका है, फिर एक ये और किसी का है, फिर तो लोग बाग क्या करेंगे, अगर इतने सारे छोटे छोटे खेत बन गए तो उसमें बाउंड्री करेंगे या तार लगाएंगे, तो आपका एरिया भी तो वेस्ट हो रहा होगा ना, उसमें ज़मीन भी तो आपकी वेस्ट हुई, आप ट्रैक्टर भी नहीं चला सकते हो या आप अफोर्ड भी नहीं कर सकते हो ट्रैक्टर जब आप छोटे किसान हो तो, है ना। तो अगर ये छोटे छोटे जो है ये सब नहीं होकर एक बड़ा आ, मतलब ज़मीन हो तो उससे क्या फ़ायदा होगा, उससे ये फ़ायदा होगा कि आपका पूरा प्रोडक्शन अच्छा होगा, ठीक है। तो इस ये भी एक प्रॉब्लम थी जो कि लोगों को फेस करनी पड़ती थी, अपने हर किसी को अपना छोटा लैंड पे काम करने की वजह से वो उतना काम नहीं कम जमा पाते थे अपना, ठीक है। फोर्थ है थर्ड पॉइंट है हमारा डेफिसिट ऑफ इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस। अब देखो आजकल तो कितना अच्छा कर दिया है गवर्नमेंट ने, या नाबार्ड जो बैंक है वो agriculture के लिए ही बैंक पैसा प्रोवाइड करवाता है, या गवर्नमेंट ने केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड बनाना चालू कर दिया है कि किसानों को किसी भी तरह की कहीं भी पैसों की कोई दिक्कत नहीं है, उनकी खेती का, उनकी फसल का इंश्योरेंस भी होने लगा है कि अगर कुछ होता है, कुछ ख़राब होती है उनकी फसल तो उनको पैसा मिल जाता है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, उनको क्या करना पड़ता था, साहूकार जो होते थे उनके पास ही जाकर अपना लैंड गिरवी रखो या अपने कंगन गिरवी रखो, कुछ ऐसा करो, और पैसा वो उठाते थे उनसे ब्याज पर। और ब्याज का जो रेट, मतलब इंटरेस्ट रेट जो था वो लोग बहुत ज़्यादा हाई लगाते थे। प्लस वो क्या करते थे, उनकी ज़मीन उल्टा सीधा, वो लोग अनपढ़ भी होते थे हमारे किसान, इलिटरेसी बहुत हमारे यहाँ था, तो उससे वो उल्टे सीधे साइन करवा लेते थे, मतलब अंगूठा लगवा लेते थे और उनकी ज़मीन एट लास्ट हड़प लेते थे। या वो बेचारा किसान अपनी ही ज़मीन पर खुद वो नौकर की तरह काम करता था और सोचता था कि भाई मेरी जो ज़मीन है अब तो ये साहूकार के पास गिरवी है या क्या है, तो इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। बट अब आ, मतलब अब तो खैर बहुत फ़ायदा है, फाइनेंस हर तरह से अवेलेबल है किसानों को, बट उस टाइम पर ये चीज़ नहीं था। तो धीरे धीरे गवर्नमेंट ने ये सेक्ट थोड़ा सा इम्प्रूव करा। अब फोर्थ क्या है हमारा, कन्वेक्शनल आउटलुक। कन्वेक्शनल आउटलुक का मतलब क्या है कि जैसे पहले भी हमने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा है अपना कि हम सिर्फ खेती करते थे किस लिए, अपना उगाने के लिए, अपना खुद का खाने के लिए, या थोड़ा बहुत दे दिया या कुछ कर दिया, तो उसमें हम सोचते थे नहीं नहीं हम फर्टिलाइज़र्स यूज़ ना करें, केमिकल्स यूज़ ना करें, सिर्फ सच्चे अच्छे तरीके से हम फसल उगाएं, तो उतनी वो चीज़ नहीं हो पाती थी, है ना। तो उससे क्या था, हमारी जो प्रोडक्शन की जो मतलब बहुत ज़्यादा पुअर थी, अच्छी नहीं थी। तो ये भी चीज़ चेंज हुआ। अब उन्होंने नए चीज़ें इंट्रोड्यूस करनी शुरू करी हैं, लेकिन उस टाइम पर ये चीज़ दिक्कत थी कि उनका जो आउटलुक था वो बहुत ही ओल्ड था और वो उस चीज़ों को अडॉप्ट नहीं करना चाहते थे। ठीक देन फिफ्थ है हमारा lack of organise marketing system. इसके अंदर क्या था, चलो किसान ने उगा लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन अब वो बेचारा बूढ़ा किसान, उसको नहीं था कि वो अपना ये फसलें कहाँ जाके बेचे, कहाँ मार्केट करे, या तो जो बड़े साहूकार होते थे वो उनसे वहीं की वहीं कम दामों पे उन्हें बनाकर ख़रीद लेते थे, तो उससे बड़ा ज़्यादा दिक्कत थी। लेकिन अब तो सरकार ने क्या करा है, बड़ा बाज़ार जैसी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ कर दी हैं, तो उसमें क्या होगा कि किसान वहाँ ले जाकर अपनी चीज़ों को सेल आउट कर सकता है, है ना। मतलब ऐसा नहीं कर, अब इतना नहीं है कि कोई उनको लूट लेगा या कुछ कर देगा, उन्हें एक प्रॉपर दाम गवर्नमेंट की तरफ से डिसाइड हो जाते हैं जो कि उनको मिलते ही मिलते हैं। लेकिन पहले इस चीज़ की बहुत ज़्यादा दिक्कत थी और वो नहीं अपनी चीज़ों को मार्केट नहीं कर पाता था, मतलब बेच कर नहीं आ पाता था वो अपने जो क्रॉप्स होते थे उनको प्रॉपर रेट में, या फिर उसके पास गोडाउन की फैसिलिटीज़ भी नहीं थी कि भाई अपना सामान वो कहीं सेव करके रख ले, उसे जल्दी होती थी कि भाई उग गया मैं जल्दी से बेचूँ, अदरवाइज़ बारिश या आंधी आ गई तो मेरी जो फसल है रही सही वो भी ख़राब हो जाएगी, है ना। तो इसलिए उन्हें जैसे तैसे उल्टे सीधे भाव में उन्हें बेचना पड़ता था। तो ये क्या थी हमारी प्रॉब्लम्स थी Indian agriculture की। अब ये सारी चीज़ें जो हैं देखो आप लोगों ने सुनते आ रहे हो, ये तो मैंने आपको ऐसा कहानी और बता दिया, ये इसमें कुछ इतना नहीं है। आपको अगर ये क्वेश्चन आए तो आप कम से कम फोर पेजेस में इसको लिख कर आओ। क्यों? क्योंकि अगर आप लिखोगे नहीं तो आपको मार्क्स कैसे देगा एग्जामिनर, है ना। तो ये चीज़ें आपको सब पता है, आप लोग इससे अनजान नहीं है, बचपन से आप सोशल साइंस भी पढ़ते आ रहे हो, मूवीज़ भी देखते आ रहे हो, या आप अपने आसपास ये चीज़ें देखते आ रहे हो, है ना। तो आपको ये चीज़ें बस ध्यान रखनी है और इसको पढ़कर अच्छी तरह से नोट डाउन करना है, लिखना है एग्जाम में तो खासकर। तो इसको हम यहीं ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। Thank you so much.